बिस्मिल्ला रख्मान ररहीम असलाम वालेकूम आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइस 4.8 फाइंड दा फेक्टर्स बाइ यूजिंग फेक्टर थियूरम हम डिस्कस कर रहे हैं भी क्वेस्टिन नंबर 3 यह में पॉलिनॉमिल एक्स्प्रेशन गिवन है अब अब अगर हम देखें फेक्टर्स उफ 6 तो यहां पर फेक्टर्स उफ 6 अब हमें plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 and plus minus 6 इस इसर दा फेक्टर्स अब हमने इन ही factors में से x की value को put करना है और इस equation को solve करना है जब तक कि polynomial equation of x 0 ना हो जाए तो हम यहाँ पर first consider करते हैं हम यहाँ पर x इन ही numbers में से हमने put करना है तो हम put करते हैं x is equal to 1 तो हमें लिखा 1 का cube minus 6 1 का square plus 11 then 1 फिर minus 6 अब 1 का cube solve के हो गया 1 तो हमें लिखा 6 और 1 का square भी 1 तो 6 बंगा 6 plus 11 बंजा 11 और minus 6 अब अपने 6 में से 1 minus किया तो minus 5 plus 11 minus 6 plus 6 और फिर minus 6 अपनी जगा तो हमारे पास यहाँ reminder आगया 0 when x is equal to 1 तो हमारी equation यहाँ हो गई 0 then x minus 1 is a factor of polynomial equation of x अब हमने synthetic division method यूज़ करना है अब synthetic division method यूज़ करना है तो यहाँ x cube लिखा है इसके साथ coefficient है 1 तो हम यहाँ पे लिखतेंगे 1 फिर उसके बाद है minus 6 तो हम यहाँ लिखतेंगे minus 6 फिर हम लिखतेंगे 11 और in the end हम लिखतेंगे minus 6 अब आपके पास यहाँ पर x जब आपने 1 पुट किया तो equation 0 हो गई तो आप यहाँ पे लिखेंगे 1 और इसके बाद इसको हमने solve करना है तो यहाँ पे आपने equation को ऐसे solve करना है कि इस 1 को as it is यहाँ लिखतेंगे then 1 multiply by 1 तो answer आएगा 1 अब आपने minus 6 और plus 1 इसको solve करना है minus plus minus तो यहाँ answer आएगा minus 5 अब 1 को multiply करना है minus 5 के साथ तो answer आएगा यहाँ पे minus 5 और plus minus minus 11 में से आपने 5 minus किये तो answer आगे आपके पास 6 अब 1 multiply by 6 तो answer यहाँ पे आगे 6 और minus 6 plus 6 तो remaining answer आगे 0 this is the final answer कि हम यहाँ पे equation solve करके synthetic division method से 0 equate करना है अब हमने यहाँ पे लिखा polynomial of x is equal to first expression हमारे पास आएगा x minus 1 और अब हमारे पास second यहाँ जो equation बन गे यहाँ पे लिखा है 1 तो हम यहाँ पे लिखेंगे x square इस one is minus 5x और फिर यहाँ पे लिख दिया plus 6 तो अब यहाँ पर आपके पास यह equation आगी है x minus 1 अब आपने यहाँ इसको factors बनाने हैं तो x square ऐसी ही लिखा आपने और plus 6 भी ऐसी और minus 5x को आपने ब्रेक किया तो यह हो गया minus 3x and minus 2x फिर आपने लिखा x minus 1 फिर आपने इन में से x common लिया तो x bracket में और bracket x minus 3 आंसर आगया क्योंकि x multiply by x x square और x multiply by 3 minus 3 अब इन दोनों में से आपने minus 2 common लिया तो bracket में आगया x और minus 3 और bracket क्रोस क्योंकि 2 3s are 6 और minus minus plus finally after pass answer आजेगा x minus 1 यह वाला x minus 3 यहां से यह x remaining और यहां से minus 2 तो ही जोइन करकिया तो this is your final answer